बहादुरगढ़ में बिजली निगम के कर्मचारियों ने कार्यालय के सामने प्रदर्शन किया और सरकार के खिलाफ जमकर नारेबाजी की। इस मौके पर मांगे जल्द पूरी नहीं होने पर अनिश्चितकालीन हड़ताल पर जाने की चेतावनी दी है। दरअसल कर्मचारी अपनी तीस सूत्रीय मांगों को लेकर लंबे वक्त से प्रदर्शन कर रहे हैं। समय समय पर कर्मचारी हड़ताल और प्रदर्शन के जरिए सरकार तक अपनी बात पहुंचाने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन सरकारी अधिकारियों ने उनकी मांगों की ओर अभी तक ध्यान नहीं दिया है। ऐसे में बिजली निगम के कर्मचारी प्रदेश भर में बिजली कार्यालय के सामने प्रदर्शन कर रहे हैं। कर्मचारी नेता का कहना है कि उन्होंने सरकार से बिजली विधेयक 2021 को वापस लेने की मांग की है। इतना ही नहीं, जिस तरीके से बिजली निगम का निजीकरण किया जा रहा है उस पर भी रोक लगाने की मांग की जा रही है। अगर जल्द ही उनकी मांगों की ओर सरकार ने ध्यान नहीं दिया तो वे अनिश्चितकालीन हड़ताल पर जा सकते हैं। कर्मचारियों ने चेतावनी दी है। फिलहाल देखना होगा कि सरकार कर्मचारियों की मांगों को लेकर क्या कुछ कदम उठाती है।
आज हमारा पूरे प्रदेश में कार्यकारी अभियंता के प्रांगण में जो हमारा प्रदर्शन है तीन सूत्रीय मांग पत्र को लेकर, उसमें हमारी मांग है कि बिजली विधेयक दो हज़ार जो इक्कीस है उसको वापस लिया जाए और जो निजीकरण की जो प्रक्रिया सरकार तेज़ी से लागू कर रही है विभाग में उस पर रोक लगाई जाए। और यहाँ जो है कर्मचारियों पर काफ़ी काम का दबाव है और काम बड़ा बड़ा बढ़ने के कारण कर्मचारी कम होने के कारण उन पर दबाव है, तो इसलिए एक रेगुलर भर्ती करके इसमें जो वैकेंट पोस्ट उनको भरा जाए ताकि उपभोक्ताओं को भी हम समय पर सेवा दे सकें। इस पर हमारे कच्चे कर्मचारी हैं, उनका जो है मेडिकल की सुविधा थी हमारे कर्मचारियों पर जो इक्कीस हज़ार से जो तनख्वाह ज़्यादा होगी तो उनको मेडिकल सुविधा से वंचित हो गए, उनको मेडिकल सुविधा दी जाए और कच्चे कर्मचारियों की पॉलिसी बनाई जाए रेगुलाइजेशन के लिए। जब तक रेगुलाइजेशन की पॉलिसी नहीं बनती उनको समान काम समान वेतन दिया जाए। इस प्रकार हमारा तीस सूत्रीय मांग पत्र है, उसको ले गए हमारा सर्कल स्तर पर, अधीक्षक अभियंता के स्तर पर और आगे जो मुख्य अभियंता के स्तर पर ये प्रदर्शन हमारा अठारह उन्नीस तारीख तक हमारा चलेगा। उसके बाद एक स्टेट की मीटिंग बुलाई जाएगी। अगर हमारी बातचीत नहीं होती है तो आगामी प्रोग्राम के लिए हम तैयार हैं।